हेलो माय डियर लर्नर्स, यह जो वीडियो है क्लास 12 के स्टूडेंट के लिए है, सब्जेक्ट हो रहा है एजुकेशन, और इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए ABTA solved लेकर आया हूँ। पिछले 7 इयर्स से एच एस को पढ़ाकर मेरे को डायरेक्ट एक्सपीरियंस हुआ है कि डायरेक्ट ABTA से क्वेश्चन पूछा जाता है, डायरेक्ट वही mcq और saq आते हैं आपके एग्जाम में या आपके सेंटअप के एग्जाम में। यदि आप west Bengal board class 12 के स्टूडेंट हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ और एक जल्दी से बात बता दूं कि यह जो क्वेश्चन और आंसर होगा hindi वर्सन के साथ साथ english वर्सन में भी है, तो english medium वाले स्टूडेंट भी इसे ज़रूर देखेंगे। वो मत समझना कि सिर्फ hindi में ही इसको बताया गया है, आपको english में भी इसको मैं बताया हूँ। ठीक है, पहले hindi होगा उसके बाद english होगा। तो आपको वीडियो को लाइक करना है, कमेंट करके बताना है आप किस डिस्ट्रिक्ट से मेरे इस वीडियो को देख रहे हैं। साथ ही साथ आपको किस सब्जेक्ट के ऊपर वीडियो चाहिए, टॉपिक क्या है उसके ऊपर भी आपको बताना है। और यदि आपको पीडीएफ चाहिए हिस्ट्री का, पॉलिटिकल का, एजुकेशन का, तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा WhatsApp नंबर दिया गया है, वहां से जुड़कर कुछ टर्म्स एंड कंडीशन पर आपको पीडीएफ जरूर प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो चलिए हम लोग देखते हैं एजुकेशन का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट mcq और saq है आपके सेंटअप और फाइनल एग्जाम दोनों के लिए। तो आप देख सकते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है कि अधिगम अनुभव और प्रशिक्षण के माध्यम से व्यवहार का संशोधन है, यह किस मनोवैज्ञानिक का कथन है? तो क्रो और क्रो। मनोवैज्ञानिक रॉबर्ट गाग्ने के अनुसार अधिगम कितने प्रकार का होता है? तो 9 प्रकार का। ध्यान अवधि मापने वाला यंत्र कौन सा है? तो टाचीटोस्कोप। मानसिक क्षमता के बहुघटक सिद्धांत के जनक कौन है? तो थर्स्टोन। व्यवहार के वर्णन में प्रतिक्रिया की अवधारणा रिपोर्ट किस वर्ष प्रकाशित हुई थी? तो ये हुआ था 1913 में। मेंटेलिटी ऑफ एप्स किसने लिखी है? तो कोहलर ने। टाइपिंग त्रुटियों में क्रमिक कमी किस प्रकार के अधिगम का उदाहरण है? तो प्रयास और त्रुटि विधि से अधिगम। मध्य प्रवृत्ति की गणना का सबसे तेज तरीका कौन सा है? तो औसत यानी मीन। संख्या इतना का मध्यमिका क्या है? तो 5 होगा। देखिए मध्यमिका हम लोग कैसे निकालते हैं, यानी जो मध्य में होता है, आप क्लास 10 में सीखे होंगे, 26 चैप्टर में था ये सब। तो हम लोग छोटे से बड़े या बड़े से छोटे सजा लेते हैं। अगर इसमें हम देखेंगे तो 2 है, 3 है, 4 है, 5 है, 6 है, 7 है और 8 है। अब इसमें से बीच में कौन सा हो रहा है देखिए, तो 5 इसमें से बीच में हो रहा है, 5। अब देखिए इधर भी 1 2 3 संख्या, उधर भी 1 2 3, इसलिए इसका मध्यमिका क्या हो जाएगा? पाँच हो जाएगा। आप समझ गए होंगे। आगे भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम कब पारित हुआ था? तो 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में। भारत कब संप्रभु समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य के रूप में जाना गया? तो उन्नीस सौ छिहत्तर में। अनिवार्य और मुक्त शिक्षा संविधान किस अनुच्छेद में उल्लेखित है? तो अनुच्छेद 45 में। राधा कृष्णन आयोग की रिपोर्ट में कितने पृष्ठ थे? तो 636। राधा कृष्णन आयोग के कुल सदस्यों की संख्या कितने थे? तो 10। मुदलियार आयोग के अनुसार भाषा शिक्षण में छात्र शिक्षक अनुपात क्या होने चाहिए? तो तीस अनुपात एक। एस ए बी ए का पूर्ण रूप क्या है? तो केंद्रीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड। किस आयोग ने, चलिए अगला देख लेते हैं हम लोग कि किस आयोग ने स्वायत्त कॉलेजों के गठन की सिफारिश की थी? तो राधा कृष्णन आयोग ने। किस रिपोर्ट का शीर्षक शिक्षा और राष्ट्रीय विकास है? तो कोठारी आयोग का। कोठारी आयोग में कितने कार्यबल थे? तो बारह। नवोदय विद्यालय का दूसरा नाम क्या है? तो केंद्रीय विद्यालय। भारत में दिव्यांग व्यक्तियों का दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो दस अप्रैल को। सभी के लिए शिक्षा का अधिकार पहली बार किस कानून में मान्यता प्राप्त थी? तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 45 में। आगे, प्रत्येक एक को सिखाओ किस आंदोलन का नारा था? तो शिक्षा आंदोलन का। यूपीएस का पूर्ण रूप क्या है? तो निर्बाध विद्युत आपूर्ति। अब देखिए ऐसे क्यों क्वेश्चन देख लीजिए, संक्षिप्त उत्तर वाले प्रश्न, यानी डीओएस क्या है? तो डीओएस कंप्यूटर में उपयोग किए, किया जाने वाला एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। और सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर में एक अंतर क्या है? तो सॉफ्टवेयर कंप्यूटर का अमूर्त घटक है, जबकि हार्डवेयर इसका भौतिक घटक है। ई कॉमर्स से आप क्या समझते हैं? तो ई कॉमर्स से तात्पर्य ऑनलाइन वस्तुओं और सेवाओं की खरीद और बिक्री से है। सीएडी का पूर्ण रूप क्या है? तो सीएडी का पूर्ण रूप कंप्यूटर एडेड डिजाइन है। सोचना और जानना में अंतर क्या है? तो सोचना, सोचना का मतलब विचार करना या मनन करना है, जबकि जानने का अर्थ जानकारी या जागरूकता होना है। अधिगम के चरण क्या है? तो अधिगम के चरणों में अवलोकन, अनुकरण और अभ्यास शामिल है। आगे सह संबंध गुणांक क्या है? तो सह संबंध गुणांक दो चार के बीच संबंध के की ताकत को दर्शाने का एक उपाय है। ट्रे ट्रेट्राड समीकरण क्या है? तो ट्रेट्राड समीकरण सांख्यिकी में उपयोग किए जाने वाला एक गणितीय सूत्र है। आवर्तक क्रिया क्या है? तो एक आवर्तक क्रिया वह होती है जिसमें कर्ता और कर्म समान होते हैं। प्रतिक्रियात्मक या संवेदनशील व्यवहार क्या है? तो प्रतिक्रियात्मक या संवेदनशील व्यवहार एक विशेष उत्तेजना के जवाब में होने वाला व्यवहार है।
एस आर बॉन्ड क्या है? तो एस आर बॉन्ड व्यवहारवादी सिद्धांत में एक उत्तेजना प्रतिक्रिया संबंध है। क्लासिकल कंडीशनिंग का दूसरा नाम क्या है? तो क्लासिकल कंडीशनिंग का दूसरा नाम पावलोवियन कंडीशनिंग है। उसके बाद है फ्रीक्वेंसी वितरण क्या है? तो फ्रीक्वेंसी वितरण किसी डेटा सेट में प्रत्येक मान के कितने बार घटित होने को दर्शाने का तरीका है। ठीक है, आगे इसको देख लीजिए, इतना का औसत निकालो। तो औसत देखिए कैसे निकलता है, मैं आपको बता देता हूँ। हो सकता है ये गलत भी हो सकता है, तो इन सबको आपको जोड़ देना है। क्या करना है, आठ पाँच आठ चार बारह छः दस और सात को जोड़ दीजिएगा। जोड़ देने के बाद जितना आएगा, और ये है कितना, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो इसको बाई सेवन कर दीजिएगा। सबको जोड़ने के बाद आपको क्या कर देना है, बाई सेवन कर देना है। ठीक है, वही आपका औसत आ जाएगा। ओके, चलिए आगे देख लेते हैं कि एक वितरण का औसत 25 है और मध्यमिका 24.5 है। इस वितरण का मध्यमिका ज्ञात करें तो उत्तर 24.75। शिक्षा में अवसर का क्या अर्थ है? तो शिक्षा में अवसर का अर्थ है शैक्षिक संसाधनों तक समान पहुंच से है। संविधान का अनुच्छेद 15 में क्या कहा गया है? तो अनुच्छेद 15 में जाति, धर्म, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव को रोकता है। फाइव पॉइंट स्केल क्या है? तो फाइव पॉइंट स्केल एक प्रकार का रेटिंग स्केल है जिसमें पांच प्रतिक्रिया विकल्प होते हैं। ए आई सी टी यू का पूर्ण रूप क्या है? तो ए आई सी टी यू का पूर्ण रूप अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद है। उसके बाद है कॉमन स्कूल क्या है? तो एक कॉमन स्कूल वह है जो सभी बच्चों के लिए खुला होता है, चाहे उनकी पृष्ठभूमि कुछ भी हो। एस यू पी डब्ल्यू पश्चिम बंगाल में किस विषय से संबंधित है? तो एस यू पी डब्ल्यू व्यवहारिक शिक्षा से संबंधित है। कोठारी आयोग का त्रिभाषा सूत्र क्या है? तो त्रिभाषा सूत्र मातृभाषा, क्षेत्रीय भाषा और एक अतिरिक्त भाषा से अधिगम को बढ़ावा देता है। एन आई ई पी ए का पूर्ण रूप के माने पूर्ण रूप क्या है? तो एन आई ई पी ए का पूर्ण रूप राष्ट्रीय शैक्षिक योजना और प्रशासन संस्थान है। ई डबल सी ई का पूर्ण रूप क्या है? तो पूर्ण रूप प्रारंभिक बाल्यकाल देखभाल और शिक्षा है। एकीकृत बाल विकास कार्यक्रम का उद्देश्य क्या है? तो एकीकृत बाल विकास कार्यक्रम का उद्देश्य स्वास्थ्य और पोषण में सुधार करना है। ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड कार्यक्रम क्या है? तो ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड एक योजना थी जिसका उद्देश्य प्राथमिक विद्यालयों में न्यूनतम आवश्यक सुविधाएं प्रदान करना है। उसके बाद है उन्नीस सौ छियासी राष्ट्रीय शिक्षा नीति की समीक्षा किसकी अध्यक्षता में और किस वर्ष की गई थी? तो उन्नीस सौ छियासी की राष्ट्रीय शिक्षा नीति की समीक्षा उन्नीस सौ बानवे में आचार्य राममूर्ति की अध्यक्षता में की गई थी।
भारतीय ब्रेल क्या है? तो भारतीय ब्रेल भारत में उपयोग की जाने वाली एक ब्रेल लिपि है जो दृष्टिहीनों के लिए है। उसके बाद है national association for the blind की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो ये उन्नीस सौ बानवे, बावन में हुई थी। असाधारण बच्चों को आज किस नाम से जाना जाता है? तो असाधारण बच्चों को आज विशेष आवश्यकता वाले बच्चे कहा जाता है। ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड क्या है? तो ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड का उद्देश्य प्राथमिक विद्यालयों में न्यूनतम शैक्षिक सुविधा उपलब्ध कराना है। ठीक है, तो चलिए यहाँ पर आपका जो इंग्लिश वर्सन यहाँ से शुरू हो रहा है, जो मैं ऊपर में हिंदी में बताया हूँ वही सारा ट्रांसलेट इंग्लिश में हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। मैं धीरे धीरे करके वीडियो को स्क्रॉल कर देता हूँ। तब तक अभी तक आप मेरे वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए और कमेंट करके बताइए कि आप किस डिस्ट्रिक्ट से मेरे वीडियो को देख रहे हैं। पीडीएफ चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा WhatsApp नंबर दिया गया है, वहाँ से जुड़कर कुछ टर्म्स एंड कंडीशन पर आपको पीडीएफ भी ज़रूर प्रोवाइड किया जाएगा। साथ ही साथ मैं ट्वेल्व का वीडियो इसलिए नहीं बनाता क्योंकि ट्वेल्व के स्टूडेंट वीडियो को देखते नहीं, अपने दोस्तों में शेयर नहीं करते, जिसके वजह से व्यूज काफ़ी कम आता है और अच्छा नहीं लगता मेरे को देखकर। मैं ट्राई किया बनाने का, लेकिन आप लोग शेयर नहीं करते हो, वीडियो को लाइक नहीं करते हो, कमेंट नहीं करते हो, इसलिए अच्छा नहीं लगता है कि मैं क्लास ट्वेल्व के स्टूडेंट को वीडियो बनाऊँ। और मैं लगातार इलेवन वालों को वीडियो बनाता हूँ क्योंकि वो लोग शेयर भी करते हैं, सब्सक्राइब भी करते हैं, कमेंट कर भी करते हैं, बहुत अच्छा लगता है। आप भी लोग शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, कमेंट करके बताइएगा कि आप किस डिस्ट्रिक्ट से मेरे वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो कैसा हो रहा है, किस टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए। व्यूज अगर आएगा तो मैं ज़रूर आपके लिए भी जी जान लगाकर आपके लिए भी काम करूँगा। ठीक है, तो यहीं पे हमारा जो है वीडियो ख़त्म होता है। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।